हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 2 Geometry का Chapter 7 Co-ordinate Geometry. हम लोगों ने इसमें Practice Set 7 point already upload कर दिया है। आज हम करेंगे इसका Practice Set 7.2। अगर आपको बाकी के लेक्चर्स देखने हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर आई के बाजू में एक लिंक आएगा जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको 9th standard के ज्योमेट्री के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। अलजेब्रा के लेक्चर्स भी प्लेलिस्ट सेक्शन में अवेलेबल है। चलो शुरू करते हैं 7.2। 7.2 का फर्स्ट क्वेश्चन है, on a graph paper plot the points A 3, 0, B 3, 3 and C 0, 3। तीन पॉइंट्स प्लॉट करने हैं। 7.1 में हमने सीखा था पॉइंट्स कैसे प्लॉट करते हैं। पहले A 3, 0 करते हैं। देखो इसमें 0 है, 0 है मतलब ये कोई तो एक्सिस पे लाई करेगा, याद है ना। यहाँ पे पहला जो पॉइंट होता है वो x होता है, दूसरा जो होता है y होता है। तो पहले देखो x के इधर क्या है, 3, तो x3 कहाँ पे होता है, x axis के ऊपर। एक्सिस बनाना आता है ना, x axis y axis, x3 होता है यहाँ पे। देखो ऐसे मत बोलना ये 3, ये -3 है, x3 यहाँ पे, और 0, 0 मतलब y, तो y 0 है, तो यही पॉइंट है, ठीक है। आया समझ में? 3, 0 बोला तो यही पॉइंट आएगा because ये पॉइंट x axis पे आएगा। तो हम लोग इसको लेबल कर देते हैं A 3, 0। वैसे ही B 3, 3, B 3, 3 मतलब देखो x axis पे भी 3 और y पे भी 3, x, y होता है ना, तो x के इधर 3 ये रहा, y के इधर 3 ये रहा, ये y है देखो। तो यहाँ से ऐसे लाइन लेके आने का, यहाँ से ऐसे लाइन लेके आने का, जहाँ पे ये दोनों मिले ये वाले पॉइंट पे 3, 3 आएगा। ओके, तो बना दो यहाँ पे 3, 3, ये आ गया अपना पॉइंट B 3, 3। तीसरा पॉइंट है C 0, 3। पहला जो होता है x, दूसरा होता है y। देखो x तो 0 है, मतलब ये वाला पॉइंट किधर होगा, Y axis के ऊपर, ठीक है। और y का वैल्यू क्या है, देखो y की जगह पे 3, तो y की जगह पे 3 तो ये रहा, तो यही हो जाएगा अपना पॉइंट C। तो इसको नाम दे दो C 0, 3। तो ये आ गया अपना पॉइंट C। उसके बाजू में देखो हम लोग कोऑर्डिनेट ऐसे लिख के बताते हैं ताकि कोई दूसरा भी आपका graph paper देखे तो उसको समझ में आए, अच्छा ये पॉइंट C है, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, 0, 3। इनको कोऑर्डिनेट्स बोला जाता है। पहला जो होता है उसको बोलते हैं x कोऑर्डिनेट और दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं y coordinate. Okay, join A B and B C, मतलब आपको A से लेके B ज्वाइन करना है एंड B से लेके C ज्वाइन करना है और बताना है what is the figure formed. तो यहाँ पे ज्वाइन कर दिया तो देखो क्या हो रहा है, ये वाला फिगर क्या होगा कैसे पता चलेगा। आप ऐसे सीधा देख के बोल मत देना स्क्वायर, चेक करने का। देखो ये कितना है, 1 2 3, 3 सेंटीमीटर है ऐसे, और ऐसे भी कितना है 1 2 3, ये एक 1 सेंटीमीटर होता है ना, तो ये एक सेंटीमीटर, ये दूसरा सेंटीमीटर और ये तीसरा, तो दोनों देखो इसका 3 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, चारों साइड इक्वल है, मतलब ये कौन सा फिगर होगा, ये फिगर होगा एक स्क्वायर, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे the figure formed is a square.
ऐसे लिख देंगे here O A, O से लेके A, देखो ये O मतलब origin, equal to A B, देखो ये A B equal to B C equal to O C, O से लेके C, इसके चारों साइड्स इक्वल है और चारों का लेंथ क्या है देखो 1 2 3, 3 यूनिट्स, ठीक है। एंड ईच एंगल, ये सारे एंगल 90 डिग्री है ना, and each angle is 90 degree, therefore quadrilateral O A B C is a square. अगर आप ऐसे पूरा लिख के नहीं बताएंगे रीजन के साथ तो आपको मार्क्स फुल नहीं मिलेंगे, मार्क्स कट होंगे, इसलिए लिख के तो बताना ही है। ये स्केल में किसी को डाउट है क्या? स्केल का मतलब होता है कि आपने क्या अज्यूम किया है। देखो graph paper पे वो लोग ये 1 सेंटीमीटर का लेंथ देते हैं, लेकिन यहाँ पे ये 3 जो दिया है ये सेंटीमीटर में थोड़ी ना है, वो तो कुछ नहीं दिया है, तो वो एक यूनिट है, ठीक है, किलोमीटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम लोग ये लिखते हैं 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1 यूनिट। अगर यहाँ पे ये बोलता कि किलोमीटर है तो क्या आप 1 किलोमीटर बनाते क्या ग्राफ पे? नहीं बना सकते ना, इसलिए ये हमेशा लिखना है 1 centimetre equal to 1 unit on both axis. दो एक्सिस है ना, तो plural form A X E S होता है, ठीक है। एक एक्सिस में आई आता है ए एक्स आई एस, लेकिन एक्स एक्सिस और Y-axis दोनों पे 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1 यूनिट है। देखो यहाँ से लेके 1, फिर ये भी 1, फिर ये भी 1, इसलिए ये लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फटाफट कॉपी कर लो नोटबुक में, डन। चलो नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, write the equation of the line parallel to the Y axis. ये Y-axis को पैरेलल होना चाहिए लाइन, ठीक है, टेंशन मत लो, इक्वेशन वगैरह वर्ड देखकर एकदम ईजी है। पैरेलल टू Y-axis अपने को पता है कि ऐसा ही कोई लाइन होगा तो ही वो Y-axis को पैरेलल हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है। At a distance of 7 units from it to its left, मतलब Y-axis के देखो इस तरफ लेफ्ट है और इस तरफ राइट है, तो उसने एड्रेस दिया है कि भाई कहाँ पे है ये लाइन, ये लेफ्ट में है। कितना दूर है लेफ्ट में Y-axis से? Y-axis से डिस्टेंस ऑफ 7 यूनिट्स है, तो हमको पता है देखो 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट्स, 4, 5, 6, 7। ये माइनस देख के डरो मत, डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होता ना, इसलिए उसने 7 यूनिट्स बोला है। डिस्टेंस कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकता, ऐसे नहीं बोल सकता distance of minus 7 units, impossible है, डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होता, इसलिए 7 यूनिट्स। तो यहाँ देखो ये 7 यूनिट्स है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये जो भी लाइन है ये Y-axis को पैरेलल है और 7 यूनिट्स के डिस्टेंस पे, मतलब यहाँ पे से ऐसे पास होगा, ठीक है। तो बना दो यहाँ पे लाइन, तो ये लाइन ऐसे लिख दिया। अब ये लाइन पे हम लोगों को पता है कि एक चीज सेम रहेगी, क्या सेम रहेगा? ये जो x का वैल्यू है ना यहाँ पे, ये सेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, इधर भी अगर मैं कोई पॉइंट ले लूं तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, y का वैल्यू 1 हो जाएगा, लेकिन x का वैल्यू तो माइनस सेवन ही रहेगा। अगर मैं एक पॉइंट यहाँ पे ले लूं तो भी x का वैल्यू माइनस सेवन, लेकिन y का वैल्यू 2 हो जाएगा। तो कोई भी पॉइंट ले लो उसका x का वैल्यू हमेशा माइनस सेवन रहेगा ये लाइन पे। इसलिए जब ये लाइन का इक्वेशन लिखेंगे ना आप, तो इक्वेशन क्या आएगा, इक्वेशन आ जाएगा x equal to minus seven, क्योंकि यहाँ पे x equal to minus seven ही होगा ये पूरी लाइन। तो हमने इक्वेशन लिख दिया इसका। ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए graph paper पे लाइन बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अभी फर्स्ट लेवल पे आप बना रहे हैं तो graph paper पे बना दीजिए ताकि आपके लिए इजी हो जाए। ओके, एक और एग्जांपल ले लेते हैं सेकंड में ही। अगर ये सेवन यूनिट्स के जगह पे फोर यूनिट्स होता तो क्या आता, four units to the right. तो राइट में देखो Y-axis के राइट में फोर इधर है, तो हम एक लाइन बना देते हैं ऐसे, ठीक है। कैसा आएगा देखो, ऐसे आ जाएगा। अब इसका अगर इक्वेशन लिखना है, ठीक है, पूछा नहीं है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन करा रहा हूं। इक्वेशन क्या होगा, ये वाले लाइन पे कोई भी x ले लो आप, उसका x का वैल्यू हमेशा फोर होगा। पॉइंट का कोऑर्डिनेट कैसे निकालते थे, X-axis पे परपेंडिकुलर, Y-axis पे परपेंडिकुलर। तो ये लाइन पे कहीं पे भी कोई भी पॉइंट ले लो, x का परपेंडिकुलर सेम लाइन आएगा। देखो y का चेंज हो रहा है, ये पॉइंट के लिए अलग, ये पॉइंट के लिए अलग, ये पॉइंट के लिए अलग, लेकिन x तो हमेशा इधर ही टच कर रहा है, कहाँ पे, फोर पे। तो x का वैल्यू इसके लिए कांस्टेंट है और क्या है वैल्यू, फोर। तो अगर इसका इक्वेशन लिखना है तो आप क्या बोलेंगे, x equal to four. Okay, तो जब भी क्या सीखा आपने, कभी भी कोई भी लाइन अगर Y-axis को पैरेलल है तो उसका इक्वेशन ऐसा ही होगा, x equal to वाले फॉर्म का। और x equal to क्या होगा वो डिपेंड करता है कि x पे वो कहां पे पास हो रहा है। एकदम इजी है याद रखना, Y-axis को पैरेलल तो y का उल्टा x, ऑपोजिट x होता है ना, तो Y-axis को पैरेलल तो x इक्वल टू आएगा आंसर, ठीक है। और सिमिलरली अगर X-axis को पैरेलल होगा तो y इक्वल टू आएगा आंसर, है ना, सिंपल। इसके बाद पूछा ही होगा। चलो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, पहले कर लिया कॉपी नोटबुक में, ठीक है। तो इसका आंसर लिख देना, the equation of the line parallel to Y axis at a distance of seven units from it to its left is x equal to minus seven. ये वाला मैं इरेज कर रहा हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। अभी कुछ बच्चे ये भी डाउट पूछेंगे, अरे सर ये लाइन कितना लंबा बनाना है। अरे यार एक खाली X-axis से पास हो जाए, इतना सा भी बना दिया तो भी चलेगा, इतना सा भी बनाया तो भी चलेगा, लेकिन सिर्फ इतना सा बनाया तो शायद नहीं चले, इसलिए एक बार एक्सिस को तो कटवा ही देना, ये एक्सिस को कट करना चाहिए। ओके, तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। थर्ड देखते हैं। अब देखो, write the equation of the line parallel to X axis. ये अपना X-axis है, इसको पैरेलल ऐसी लाइन होगी, है ना, at a distance of five units, पांच यूनिट का डिस्टेंस है from it and below the X axis, मतलब ये ऊपर नीचे सब जगह आ रहा था लेकिन बिलो है तो हमको नीचे डालना है। और कितना डिस्टेंस चाहिए, फाइव यूनिट्स, तो नीचे फाइव यूनिट्स काउंट करो, वन टू थ्री फोर फाइव, ये रहा फाइव यूनिट्स। तो यहां पे से एक लाइन पास होगा जो X-axis को पैरेलल होगा, तो बना दो लाइन जल्दी से, तो ये लाइन आ जाएगा। अभी मैंने आपको बताया था अगर X-axis को पैरेलल है तो उसका इक्वेशन कैसे फॉर्म का आएगा, y इक्वल टू, ठीक है। और y इक्वल टू क्या, देखो y इक्वल टू, ये Y-axis है ना पूरा, y equal to minus five.
क्यों आएगा y equal to minus five? Because आप कोई भी पॉइंट ले लो ये लाइन के ऊपर कहीं पे भी, उसका y का वैल्यू हमेशा माइनस फाइव रहता है, ठीक है। तो y equal to minus five इसका इक्वेशन हो जाएगा। तो इसका आंसर भी ऐसे लिखेंगे, the equation of the line parallel to the x-axis at a distance of 5 units from it and below the x-axis is y equal to minus 5. Okay, देखो यहाँ पे y equal to minus 5 आया समझ में? चलो कर लो कॉपी नोटबुक में जल्दी से। कुछ बच्चों को चाहिए तो आप लोग ऐसा डिस्टेंस बता सकते हैं कि ये जो डिस्टेंस है ये है अपना 5 यूनिट्स। ओके, ये नेगेटिव देख के टेंशन मत लेना, बिलो बोला था उसने, वो बोल रहा था बिलो, इसलिए हम लोग बिलो गए। अगर अबव बोलता तो हम अबव जाते। डन। चलो नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ वाला बोला है the point Q minus three comma minus two, एक पॉइंट दिया है, lies on a line parallel to the Y axis. ये एक लाइन पे है जो लाइन Y-axis को पैरेलल है। Write the equation of the line and draw its graph. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले ये पॉइंट Q प्लॉट कर लेते हैं। Q का x कितना है माइनस थ्री और y है माइनस टू। ये x axis पे माइनस थ्री, यहाँ पे एक्सिस का नाम लिख दो x, x axis, और ये है अपना Y axis. ओके, x का वैल्यू माइनस थ्री कहाँ पे होता है? देखो x का वैल्यू माइनस थ्री इधर एंड y का वैल्यू माइनस टू, y के ऊपर माइनस टू कहाँ पे है? इधर। तो माइनस थ्री और माइनस टू दोनों यहाँ पे मिलते हैं ना, तो ये वाला पॉइंट होगा अपना Q minus three comma minus two. तो Q को प्लॉट कर दो। तो ये पॉइंट देखो मैंने प्लॉट कर दिया Q minus three comma minus two. अब बोल रहा है the point lies on a line parallel to Y axis. ये पॉइंट जो है line parallel to Y axis मतलब ये वाला लाइन, ये Y axis है ना, इसको पैरेलल यही वाला लाइन आएगा, तो ये उसके ऊपर लाई करता है। तो लाइन बना दो, तो हमने लाइन भी बना दिया। देखो ये वाला लाइन, ये लाइन Y axis को पैरेलल है, पैरेलल मतलब वो एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगे, ठीक है। Write the equation of the line and draw its graph. तो ग्राफ तो हमने बना दिया, अब इसका इक्वेशन कैसे बनाएंगे? ये वाला लाइन Y axis को पैरेलल है, मतलब इसका इक्वेशन कैसा आएगा, x इक्वल टू, और x इक्वल टू क्या है देखो माइनस थ्री, ये वाला पॉइंट जो है वो माइनस थ्री है ना, मैंने थोड़ा ऊपर लिखा था कि वो माइनस कट ना हो जाए, ठीक है। तो x इक्वल टू आ जाएगा माइनस थ्री, खत्म, यही है उसका इक्वेशन। हमने ग्राफ भी बना दिया और इक्वेशन भी दे दिया, दोनों काम हो गया हमारा, दिख रहा है। ये हमने ग्राफ बना दिया और यहाँ पे इक्वेशन भी लिख दिया, ठीक है। इतना इजी है फोर्थ क्वेश्चन। ये सब देख के क्या फालतू में टेंशन दिया है, माइनस टू कहीं पे यूज नहीं हुआ, माइनस टू सिर्फ ये पॉइंट प्लॉट करने में यूज हुआ, ठीक है।
नेक्स्ट करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन दिया है, x axis and line x equal to minus four are parallel lines. Impossible है। X equal to minus four जो लाइन होगा ना हमेशा Y-axis को पैरेलल होगा, तो ये x axis हो ही नहीं सकता। ये आपको क्वेश्चन चेंज करके Y-axis करना पड़ेगा, क्योंकि x axis हुआ तो पैरेलल नहीं होंगे, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर देंगे। X equal to minus four मैंने आपको बताया था, x equal to minus four मतलब ये ऐसा एक लाइन आएगा जहां पे वो माइनस फोर से पास होगा और Y-axis को पैरेलल होगा। ठीक है, हम लोग ने इतनी बार कर लिया। अगर y equal to minus four देता तो y equal to है ना, मतलब वो x axis से पैरेलल होगा और माइनस फोर के थ्रू पास होगा, ऐसा होगा लाइन। ओके, तो पहले ये x equal to minus four line बना लेते हैं। तो ये बना लिया x equal to minus four line. देखो कोई भी पॉइंट पे आप ले लो, x के ऊपर हमेशा उसका वैल्यू माइनस फोर ही आएगा। ठीक है, y चेंज होता रहेगा। और ये वाला लाइन देखो Y-axis को पैरेलल है। What is the distance between them? Y axis और ये वाले लाइन में कितना डिस्टेंस है देखो, वन टू थ्री फोर, चार यूनिट है ना। कहीं पे भी देख लो, डिस्टेंस मतलब परपेंडिकुलर डालने का, कहीं पे भी परपेंडिकुलर डाल के देख लो, हमेशा डिस्टेंस वन टू थ्री फोर ही आएगा। तो हम लोग बोलेंगे डिस्टेंस कितना है, distance between them is four units. पर ये क्वेश्चन चेंज कर लेना, ठीक है। देख लो एक बार पूरा सोल्यूशन। डिस्टेंस समझ में आया ना, हमने काउंट करके देख लिया डिस्टेंस, कुछ और दिमाग लगाना ही नहीं है इसमें। नेक्स्ट करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में दो मेथड्स आएंगे। मैं पहले graph paper के मेथड से सिखा दूंगा ये वाले लेक्चर में। Which of the equations given below have graphs parallel to the x axis? ये देखो चार क्वेश्चन दिए हैं, आपको बताना है कौन से ऐसे ग्राफ्स हैं जो X-axis को parallel, and which ones have graphs parallel to Y axis. ये बहुत ही टाइम पास क्वेश्चन है, graph paper की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे देख लो x equal to three है। सेकंड क्वेश्चन में देखो y minus two equal to zero, ये माइनस टू को उधर भेज देंगे तो जीरो प्लस टू हो जाएगा वहां जाके, और आपको मिल जाएगा y equal to to. यहाँ पे x प्लस सिक्स में प्लस सिक्स को उधर भेजो तो बन जाएगा x equal to minus six, और यहाँ पे तो y equal to minus five दिया हुआ है। ठीक है, ऐसे वाले फॉर्म में ले लिया, x इक्वल टू या y इक्वल टू। यहाँ पे x इक्वल टू या y इक्वल टू फॉर्म में नहीं था इसलिए चेंज कर दिया। जब भी x इक्वल टू होता है तो लाइन हमेशा Y-axis को पैरेलल होती है, और जब भी y इक्वल टू समथिंग होता है तो वो वाली लाइन X-axis को पैरेलल होती है। अभी तो किया था हमने, है ना, फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ क्वेश्चन में हम लोग ने फोर्थ और फिफ्थ में देखा ना, ये x इक्वल टू थ्री अगर आपको लाइन बनाना है तो देखो x इक्वल टू थ्री ये रहा, और x इक्वल टू थ्री क्या होगा, it will be a line parallel to y axis, क्योंकि ये वाले लाइन पे x का वैल्यू हमेशा थ्री होगा। ठीक है, तो ये लाइन क्या होगा, Y-axis को पैरेलल। तो बना दो x इक्वल टू थ्री, Similarly x plus six equal to zero को ऐसे लिखा ना, x equal to minus six, x axis पे माइनस सिक्स देखो ये रहा, तो ऐसा वाला लाइन आएगा ना, उसके ऊपर लिख देंगे x equal to minus six. ये दोनों लाइन, ये वाला और ये वाला, ये किसको पैरेलल है? ये ब्लू वाले कलर जो है वो पैरेलल है Y-axis को, ठीक है, ये दोनों पैरेलल है Y-axis को। अब ये वाला करते हैं, y equal to two and y equal to minus five. Y axis के ऊपर टू देखो ये रहा, तो अगर y equal to two plot करना है तो it will be a line parallel to x axis, तो यहाँ पे एक ऐसा लाइन आ जाएगा, दिख रहा है y equal to two, और ये y equal to two किसको पैरेलल है? X-axis को। वैसे ही y equal to minus five, video pause करके खुद से बनाओ, Y-axis के ऊपर ये Y-axis है, उसके ऊपर माइनस फाइव देखो ये रहा, तो ऐसा लाइन आएगा ना, X-axis को पैरेलल बना दो। तो ये जो ब्लू वाली लाइंस है वो किसको पैरेलल है? Y-axis को, और ये जो पिंक वाली लाइंस है ये है X-axis को पैरेलल, ठीक है। ये मेथड वन है, आपको नेक्स्ट लेक्चर में मेथड टू सिखाऊंगा। समझ में आया graph paper पे कैसे बना सकते हो ये? तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज हमने पहले सिक्स क्वेश्चंस कर लिए Practice Set 7.2 के। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी ग्राफ बनाना और Co-ordinate Geometry अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो कर दो जल्दी से सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.